Invalid extension का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। इनवैलिड का मतलब होता है कि जो वैलिड नहीं हो, यानी कि जो सही ना हो, जो मान्य नहीं हो। और एक्सटेंशन जो है वो अगर आप किसी वेबसाइट की बात करते हैं तो एक्सटेंशन का मतलब होता है डॉट कॉम, यानी कि किसी डोमेन का जो एक्सटेंशन है वो डॉट कॉम हो सकता है, डॉट इन हो सकता है। इसी तरीके से जब आप कोई फाइल सेव करते हैं तो उसके लास्ट में जैसे कोई एम पी थ्री फाइल है तो डॉट एम पी थ्री लिखा हुआ आएगा। इसी तरीके से कोई वर्ड की फाइल है तो डॉट डॉक्स आता है या डी ओ सी डॉक आता है। तो इस तरीके का जो एक्सटेंशन है वो आपकी फाइल का जो है वो सही नहीं है। आप या तो उसको सही कर लीजिए या इसको आप एक बार कैंसिल करके दोबारा सेव करेंगे तो ऑटोमेटिकली वो आ जाता है। और जब आप उसको रीनेम करते हैं तो एक्सटेंशन यानी कि डॉट के आगे वाला जो पार्ट है, डॉट के बाद वाला जो पार्ट है, उसको छोड़कर पीछे का नाम चेंज कर दीजिए, उसके बाद आपका जो है ये वैलिड हो जाएगा। यानी कि the term invalid extension typically refers to a file extension that does not match the expected format or type of a specific file. File extensions are the characters that appear after the dot in a file name or indicate the file format or type, यानी कि फाइल किस फॉर्मेट की है, किस टाइप की है, वो ये जो है एक्सटेंशन बताता है। An invalid extension indicates that the file may be corrupted, mislabeled और not supported by the software you are using. यानी कि हो सकता है कि जो फाइल आप इस सॉफ्टवेयर में यूज़ कर रहे हो वो ये सॉफ्टवेयर सपोर्ट ना करता हो, तो उसकी वजह से भी ऐसा हो सकता है, या हो सकता है आपकी फाइल जो है वही करप्टेड हो।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और English में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।